हेलो फ्रेंड्स प्रपर्टी गुरू कुल चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है यह चैनल आपको रियल स्टेट में ट्रेनिंग के साथ साथ रियल स्टेट में एक्सपर्ट अडवाई देने का भी काम करता है मैं हूर राजवान सिंग महाली प्रपर्टी बुक्स का ओथर मोटिवेशन स्पिकर एंड रियल स्टेट मेंटर आज का टॉपिक दाना बनाम परधना यह सिंपल है रियल स्टेट से हटके है दाना का मैंने लिखाए जीनियस होते हैं जो पंजबी का शब्द है दाना दाना को समयधार आदमी को दाना बोलती है जो बहुत और परक है चोटा सा फरक मैं आपके साथ डिसक्स करूँगा बहुत चोटी वीडियो है तो दाना का मतलब जीनिस अब यह एक स्वाल किया गया पहले परधना को पुछा के एक क्रिक्ट के एक ओबर में कितनी बाल्द होती है तो परधना का जवाब था छे तो वो ठीक है उसने बंद हो गया जिस बंदे ने स्वाल किया वहीं पर वो वो आ गया फिर जीनिस के पास दाना के पास दाना के पास है उसने बोला कि क्रिक्ट के एक ओबर में कितनी बाल्द होती है वो कहता जी बाल्द तो एक ही होती है लेकिन छे बार फेंकी जाती है बाल एक ही है छे बार बता दी तो बाल एक से ज्यादा भी हो तो सिर्फ टाइम को बचाने के लिए उसको यूज किया जाता है अदरवाइस बाल एक ही होती है कई बार मैं हमारे जो दोस्त है वो बस से चड़के चंडीगर आ रही है तो उनसे कभी बात होती है रास्ते में कहा है मुबाइल पर कहा ह है वो गएते हैं चंडीगर आ गया मल्क चंडीगर नहीं मैं आ गया कहीं लोग यह बोलते हैं परेशन्स के लाधर और लुद्याना नहीं आता आपकी बस यह आपकी कार लुद्याना में जाती है सिंपल बात यह है कि हमने यदि हम अपने शब्दों को भीटर करेंगे तो ह हमारा communication skill बैटर होके हम सामने वाले बंदे पर जादूई असर डाल सकते हैं सो आपने दना बनना है परधना नहीं सेल्फ स्टैल परधान नहीं बनना कि हम अपने आपी चौधरी नहीं बनना आपने समझ से समझदारी से बात करनी है और जीनिस बननी कोशिश करनी है जीनिस को ही सलाम होती है जो ये परधने इन से लोग किनारा करने की कोशिश करते हैं आज के लिए इतने दोस्तों मिलता हूं बहुत जल्द आप मेरे चैनल के साथ बने रहें थेंक्यू वरी मच्छ